सबसे बड़ा शर्म तो तब आता है जब इन चोर चुहार नेताओं के नाम के आगे में माननीय शब्द लगाना पड़ता है। माननीय को भी शर्म आ जाती होगी कि इस 156 बैग में से केवल 6-7 बैग की ही गिनती हुई है और इसमें यानी कि 300 करोड़ के अलावा जो 156 बैग जो अभी गिनती होना बाकी है, इसमें से मात्र 6 बैग की अभी गिनती हुई है तो 20 करोड़ रुपया निकला है। तो आप इससे समझिए कि एक बैग में 4 करोड़ रुपया एक लगभग अप्रॉक्स निकल रहा है, तो 150 बैग में जो है सो कितना निकलेगा। इस बात से पहले 300 करोड़ रुपए तक की कैश की गिनती हो चुकी है कि अब तक यह देश की सबसे बड़ा कैश बरामदगी बताया जा रहा है। अगर टोटल नोटों की गिनती अगर हो जाएगी तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि टोटल रकम की गिनती, कैश की गिनती 1000 करोड़ के पार जा सकती है। जरा सोचने की बात है कि कोई व्यक्ति 1000 करोड़ रुपया कोई सांसद अपने ठिकाने पर छुपा करके रखता है, ये नेता लोग कैसे चोरी चमारी करते हैं। इन लोगों को राष्ट्रीय डकैत घोषित कर दिया जाना चाहिए।